C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 10 के लिए उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Nawa-e-Urdu भाग दो।
सबक Kaifi Azmi. तारुफ़ शायर Kaifi Azmi, पैदाइश 1917, वफ़ात 2002।
नाम अख्तर हुसैन रिजवी और तखल्लुस कैफ़ी। आजमगढ़ के गाँव रमजुआ में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम घर पर हुई। इसके बाद लखनऊ के मशहूर इदारे सुल्तानुल मदारिस में दाखिल हुए। Kaifi Azmi को शायरी का शौक़ बचपन से था। तालिब इल्मी के ज़माने से तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हो गए। Kaifi Azmi कम्युनिस्ट पार्टी के सरगर्म रुकन थे। इस सिलसिले में कई बार जेल गए। 1943 में बम्बई आ गए और यहाँ एक रिसाले कौमी जंग की मजलिस इदारत में शामिल हो गए। इसके साथ ही फिल्मी दुनिया से भी उनकी वाबस्तगी रही और कई फिल्मों के नगमे और मकालमे लिखे। उनकी शायरी के मजमुओं में झनकार 1945, आखिर शब 1947, आवारा सजदे 1973, इबलीस की मजलिस शोरा दूसरा इजलास 1977 और सरमाया शामिल हैं। इसके अलावा उनके फिल्मी नगमों का मजमुआ मेरी आवाज़ सुनो 1974 में मंजर आम पर आया। आवारा सजदे पर उन्हें सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड और साहित्य अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया।
सफ़ा एक सौ बावन। अब पेश है Kaifi Azmi की एक नज्म Aandhi. उठो देखो वो Aandhi आ रही है, उफक पर बर्क सी लहरा रही है, कयामत हर तरफ मंडला रही है, ज़मीं हिचकोले पैहम खा रही है, उठो देखो वो Aandhi आ रही है। मचलती झूमती हलचल मचाती, तड़पती शोर करती दिल हिलाती, गरजती चीखती फितने उठाती, उठो देखो वो Aandhi आ रही है। फजा में आतिशी परचम उड़ाती, ज़मीं पर आग के धारे गिराती, शरारे रोलती शोले बिछाती, सुनहरी रोशनी फैला रही है, उठो देखो वो Aandhi आ रही है।
बढ़ी आती है तामीरी तबाही, झुकी पड़ती है नूर अफजा सियाही। झकोले खा रहा है कसर शाही, बिला जंजीर दर खड़का रही है। उठो देखो वो Aandhi आ रही है। निशानाते सितम थर्रा रहे हैं, हुकूमत के अलम थर्रा रहे हैं, गुलामी के कदम थर्रा रहे हैं। गुलामी अब वतन से जा रही है, उठो देखो वो Aandhi आ रही है। Kaifi Azmi. मश्क।
लफ्ज़ मानी।
कसर शाही, ऑप्शन किसर शाही।
शाही महल।
बर्क।
बिजली।
निशानात सितम।
जुल्म के निशानात।
आतिशी परचम।
आग जैसा झंडा, मुराद सुर्ख परचम।
गौर करने की बात। नंबर एक।
इस नज्म के इब्तिदाई दो बंद Aandhi की शिद्दत और ज़ोर की मंजरकशी करते हैं। तीसरे बंद से इस नज्म का मरकजी ख्याल उभरता है और वाज़ेह होता है कि Aandhi दर हकीकत जुल्म सितम के खिलाफ अवामी जद्दोजहद और आज़ादी के लिए इनकलाबी माहौल की अक्कास है।
नंबर दो।
इस नज्म में मुरक्कब अल्फाज और तराकीब का खूबसूरत इस्तेमाल है, जैसे आतिशी परचम, तामीरी तबाही, नूर अफजा सियाही, निशानात सितम।
मश्क। सवालों के जवाब लिखिए। नंबर एक।
उफ़क़ पर बर्क सी लहराने से शायर की क्या मुराद है?
नंबर दो।
Aandhi आने के क्या आसार नज़र आते हैं?
नंबर तीन।
तामीरी तबाही से शायर की क्या मुराद है?
अमली काम। नंबर एक।
इस नज्म को ज़बानी याद कीजिए।
नंबर दो।
आगे आने वाले लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। फितने, शरारे, जंजीर, अलम।
तारुफ रुबाई।
रुबाई में चार मिसरे होते हैं। इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होता है। तीसरा मिसरा भी हम काफिया हो सकता है।
आमतौर पर रुबाई का चौथा मिसरा सबसे ज़्यादा जानदार होता है, जो पूरी रुबाई की रूह होता है। काफियों की पाबंदी और बहर की पाबंदी ऐसी शर्तें हैं जिनका पूरा होना रुबाई के लिए लाजमी है। रुबाई के लिए चंद बहरें मखसूस हैं।
Nawa-e-Urdu भाग दो। पेशकश C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.